नमस्कार इन्होंने आज मुझे सीविय बुलाया है थोड़ी देर में घर से निकलूंगा पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छपाना क्या यह लोग बहुत ताकतवर हैं किसी को भी जेल भीज सकते किसी को भी चाहे किसी ने कोई जर्म किया हूँ या ना किया हूँ कोई फरक नहीं पड़ता बहुत पावरफुल लोग हैं कल से इनके सारे नेता चला चला के कह रहे हैं केजरीवाल को गिरफ़तार करेंगे केजरीवाल को गिरफ़तार करेंगे शायद बीजेपी ने सीबिय CBI को आदेश भी दे दिया है कि केज-ज्रिवाल को गिरफतार करना है अब बीजेपी ने अगर आदेश दिया है तो CBI की क्या मजाल है फिर तो CBI गिरफतार करेजी इन्हें बहुत एहंकार हो गया सत्ता का हेंकार पावर का नशार किसी को कुछ नहीं समझते जिसको मर्जी ध पत्रकारों को, नेताओं को, व्यापारियों को, द्योपतियों को, सब को धमकी देते फिरते हैं, हमारी बात मानो, ने तो जेल में डाल देंगे, सब को जेल की धमकी देते हैं, मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूं, अपनी भारत मां से बे इंतहा महबत करता हूं, जा गरीब क्यों को जंता की परवाई नहीं है, हमारे नेताओं को बस 24 गंटे गंदी राजनीती करनी हैं, हमारे ने तो बस 24 गंटे जेल में भेजने की दम्की देते रहते हैं, इसको जेल में भेज देंगे, उसको जेल में भेज देंगे, इसको नहीं छोड़ेंगे, यो लोग धंकी दे रहे हैं कि केजरीवाल को जेल में भेज देंगे, भेज दो, जरूर भेजो, इससे क्या होगा, देश की समस्यां दूर हो जाएंगी, केजरीवाल को जेल में भेजन तीस साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया, एक भी स्कूल, जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवाने थी, तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल नहीं मिला, आपको टेंट में एक नकली क्लास बना क के फोटो खिचवाने पड़ी आठ साल में मैंने दिल्ली में धेरों मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सब का इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया पंदरा साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं हुआ आठ साल में मैंने दिल्ली में पावर कट खतम कर दी, 24 घंटे बिजली कर दी, बिजली मुफ्त कर दी 30 साल में आप से गुजरात में क्यों नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि आपको करना ही नहीं है, आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है आपकी बला से तो देश जाए भाड में बस आपकी सक्ता बनी रहे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता था आप जैसे नेताओं और पार्टियों ने अभी तक नहीं होने दिया अपने भरष्टाचार और अपनी पैसे और सक्ता की हवस की वज़े से पर अब भारत रुकेगा नहीं है दिल्ली के बाद पूरा देश खड़ा हो गया है एक एक भारत खड़ा हो गया है अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरोधी लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिंदगी का मिशन है अब ये एक एक भारते का मिशन बन गया है देश के लिए मेरी जान भी हाजिर है मैं शुगर क का मरीज हूं एक एक दिन में पचास पचास यूनिट से ज्यादा इंसलिन लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने दस दिन का और एक बार पंद्रा दिन का इंशन किया था उस वक्त सभी डॉक्ट्रों ने कहा कि इतनी शु आप क्या तो केजरीवाल ब्रश्टाचारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोडों रुपे कमा लेता हूं उस नौकरी को लात मार के कई वर्शों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम आदमी मानदार नहीं है केजवीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार सीबैएडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओंगा आप हम भारत के लोगों को परेशान कर सकते हैं पर अब आप भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नमबर वन देश बन के रहेगा जैहन्द